सात मुखी रुद्राक्ष को धारण करने वाले व्यक्ति जो हैं वो कौन सा बीज मंत्र का जाप करें कि आप किस प्रकार से इसकी ऊर्जा का मैक्सिमम बेनिफिट ले सकते हैं। सप्तमुखी जो रुद्राक्ष है वो कौन-कौन से आपको फायदे करता है, किन लोगों को पहनना चाहिए, किन लोगों को नहीं पहनना चाहिए, क्या उसकी धारण की विधि है, क्या नियम है, ये सब कुछ हम अलग वीडियोस में बात करते रहेंगे। आज हम बीज मंत्र के बारे में ही बात कर रहे हैं। तो वह बीज मंत्र है जो सप्तमुखी रुद्राक्ष धारण करने वाले व्यक्ति को, जो जिस दिन आप धारण कर रहे हैं, जिस दिन आप प्लान कर रहे हैं धारण करने का, आप खरीद चुके हैं, आप खरीदना चाहते हैं, या फिर आप उसको धारण कर चुके हैं और आपको उसका बेनिफिट नहीं मिल पा रहा है, तो इस बीज मंत्र का जाप अगर आप करेंगे तो आपका प्रभामंडल भी बढ़ेगा, आपकी समस्याएं भी खत्म होंगी, ठीक है, आपके सभी ग्रह भी शांत होंगे और उसके साथ में आपके एनर्जी सेंटर्स भी एक्टिवेट होंगे, आपकी सेल्फ हीलिंग भी होगी। रुद्राक्ष को धारण करना मात्र नहीं होता है, रुद्राक्ष को धारण करने के साथ में उसके मंत्र का जाप बहुत जरूरी होता है। वैसे तो आप शिव पंचाक्षरी भी कर सकते हैं, परंतु ये हर रुद्राक्ष के अपने बीज मंत्र जो हैं, अगर उसका आप जाप करते हैं तो आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम बेनिफिट इसका मिलता है। तो वह बीज मंत्र मैं आपको बताने जा रहा हूं। तो वह बीज मंत्र है ओम हम क्रीम हरीम सौम। ओम हम क्रीम हरीम सौम। यह बीज मंत्र अगर आप 108 बार, 1008 बार रोज करते हैं तो आपके ऊर्जा में अलग ही आपको जो है प्रभाव मिलेगा, आपकी सभी समस्याएं कटेंगी और उसके साथ में जीवन में सफलता आएगी।